हाई फ्रेंड्स चलिए आज का लाजा बाप इंस्टांड मिठाई बना करके दिखाऊंगी मैं आप लोगों को यहाँ पर पैन गरम हो जाने के बाद मैं इसमें दो कप मिल्क डाल रही हूँ और दो कप डूद डालने के बाद मैंने आधा कप डूद ले लिया है और इसमें एक चमच कस्टरड पाउडर में मिला रही हूँ और मिलाने के बाद मैं वही डूद में डाल दूँगी और उसके बाद मैं थोड़ा सा चला लूँगी इसको दो मिनिट पका लेंगे दूद को और उसके बाद हम इसमें डालेंगे चिनी करीब 6 चमच में चिनी डाल रहे हूं दो कप दूद में 6 चमच चिनी डाल रहे हूं और इन्हें भी बढ़ी हैसे मिक्स कर लेते हैं अब मैं इसमें डालूँगी ड्राइफ रूट्स थोड़ा समय ड्राइफ रूट्स डाल रहे हूं काटके यह बिल्कुल अप्सन है आप चाहे तर डाल सकते हैं ना चाहे तर इसको स्कीप कर सकते हैं इन्हीं भी बढ़ी हैसे चला लेते हैं और मैं इसमें अभी डाल रहे हू एक चमच पावडर मिल्कुट यह पावडर मिल्क फ्रेंट्स डालने से क्या होता है ना बहुत ढ़िया टेस्ट देता है इसलिए मैं इसको डाल रही हूँ, अब इसमें फूड कलर भी डाल सकते हैं। मैं इसमें कुछ भी नहीं डाल रहे हूँ, अब देखिए इसका गड़े पनाना सुरू हो गया है, अब मैं इसमें इस तरह से चलाते हुए और 10 मिनिट के लिए पका लेंगे, गड़ा होने तक हम इसे छोड़ देते हैं, भी गड़ा हो गया है, इसको बंद कर देते हैं, अब एक बोल मैंने ले लिया है, इसको ट्रांसपर कर देंगे, बोल में और रूम टेम्परेचर आने तक हम इने पंखी के नीचे छोड़ देते हैं, अब चलते हैं, नेक्स प्रोसेस में, यहां पर मैंने ब्रेड ले लिया है, इसको साइड से ब्राउन जो पाठ है, इसको कर लिया है, अब चलते हैं, नेक्स प्रोसेस में, यहां पर मैंने एक प्लेट ले लिया है, इसको प्लेट में एक स्टर्ड मिल्क इस तरह से फेला लूँगी, आपके पास जो भी प्लेट अब ले बूल है, आप उसमें फेला लीजिए, उसके बाद आप इस तरह से में चील डाल दीजिए, इसको मीक्स करने के बाद, ब्रेड में इस तरह से फेला लीजिए, बढ़े हशा से ब्रेड में प्लोक पास जो आप भूला लीजिए, da, भी बेड शारी कि अबवे प्लेट, रग फेला ले एस तरह से, कास्टर मिल्क थोड़ा सा पहला लिगें इस बढ़िया से फेला लेना है आप उसके उपर एक एक और ब्रेड रखते जाएंगे फिर इसके बाद आप थोड़ा सा मिल्क इस तरह से फेला लिजिए उसके उपर सारा ब्रेड में मैंने फेला लिया है इस तरह से उसके बाद मिल्क कस्टड में इसमें और डाल रही हूं इसके उपर इस तरह से अब गार्निसिंग के लिए मैं इसमें डाल रही हूं कुछ ड्राइप रूट्स ड्राइप फूट्स डालने के बाद आप फ्रेंड इसको दो घंटा के लिए फ्रीच में रख दीजिए रेस्ट के लिए दो घंटा के बाद आम इसको दो घंटे के बाद इसको कट करेंगे अभी दो घंटा हो गया है मैंने फ्रीच से निकाल लिया है अब देखिए इस तरह से कट करके आप इसको ला जब अप मिठाई बना करके रेडी कर सकते हैं कोई मेहमन आए आप इसको दस मिनिट में बना करके खिला सकते हैं अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, सेयार और सस्क्राइब करते हुए ना भूलिए यह देखिए बाजार से भी बढ़िया होम मेड मिठाई बनाक बन करके रेडी हैं यह बच्चों को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा आप लोग एक बार बना करके खि लाइक, थैंक यू पर वाचिंग